Good morning everyone. आज फोर्थ अगस्त है, तो अब हम अपनी current affairs की क्लास स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हाल ही में किस राज्य सरकार ने जमशेदपुर में देश के पहले हाइड्रो इंजन से संबंधित उद्योग की स्थापना को मंजूरी दी है? किससे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। देश के पहले हाइड्रो इंजन ईंधन से संबंधित उद्योग को मंजूरी प्रदान की है, तो किस राज्य ने? तो झारखंड है, क्योंकि जमशेदपुर कहाँ पे है? जमशेदपुर झारखंड में है, तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर झारखंड में कोई उद्योग स्थापित होगा तो मंजूरी कौन प्रदान करेगा? झारखंड गवर्नमेंट करेगी। कुछ डिटेल्स देख लेते हैं इसके। झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? झारखंड के मुख्यमंत्री, झारखंड के मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन। कौन सी पार्टी से हैं ये? जेएमएम, झारखंड मुक्ति मोर्चा ने हेमंत सोरेन ने जमशेदपुर में देश के पहले हाइड्रो ईंधन से संबंधित उद्योग की स्थापना को मंजूरी प्रदान की है। प्रस्तावित इकाई में 4000 से अधिक हाइड्रोजन आईसी इंजन, ईंधन, अज्ञेयवादी इंजन और 10000 से अधिक बैटरी सिस्टम की क्षमता होगी। इसके लिए तीन सौ चौवन पॉइंट दो आठ करोड़ रुपए के निवेश की आवश्यकता होगी। इन इंजन का विकास TCL green energy solutions private limited द्वारा किया जाएगा, जो टाटा मोटर्स और कमी-, कमिंस यूएसए का संयुक्त उद्यम है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों। मुख्यमंत्री ने निवेश के प्रस्ताव के, के लिए इस समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने पर सहमति दी है। निवेश का लक्ष्य advance chemistry battery, H two fuel cell, H two fuel delivery system के लिए एक उत्पादन इकाई को स्थापित करना है। देश में पहला हाइड्रो, हाइड्रोजन ईंधन से संबंधित प्लांट है दोस्तों, तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखिएगा। कहाँ स्थापित किया जा रहा है? झारखंड में स्थापित किया जा रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, भारत निम्नलिखित में से किस स्थान पर 25 से 28 सितंबर तक पांचवें विश्व कॉफी सम्मेलन की मेजबानी करेगा? कहां पे होगा पांचवा कॉफी शिखर सम्मेलन? तो जो बेंगलुरु है, बेंगलुरु में पांचवा शिखर सम्मेलन होगा। भारत बेंगलुरु एशिया में पहली बार डब्ल्यूसीसी की मेजबानी करेगा। डब्ल्यूसीसी 25 से 28 सितंबर तक आयोजित किया जाएगा। टेनिस खिलाड़ी रोहन बोपन्ना को डब्ल्यूसीसी 2023 का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया है। पूछा जा सकता है क्योंकि भारत में पहली बार आयोजित हो रहा है ये, तो कहां पे आयोजित हो रहा है? बेंगलुरु में, पहले ये ध्यान रखना है। उसके बाद में इसका ब्रांड एम्बेसडर कौन है? रोहन बोपन्ना। रोहन बोपन्ना कौन है? रोहन बोपन्ना भारत के डबल्स के टेनिस प्लेयर हैं। सम्मेलन का केंद्रीय विषय क्या रहेगा? चक्रीय अर्थव्यवस्था और पुनर्योजी कृषि के माध्यम से स्थिरता। यह कार्यक्रम कॉफी बोर्ड, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ईसीओ द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया जा रहा है। 80 से अधिक देशों के निर्माता, निर्यातक, नीति निर्माता और शोधकर्ता इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय कॉफी संगठन संयुक्त राष्ट्र के तत्वावधान में 1963 में स्थापित किया गया था। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? इसका मुख्यालय लंदन यूके में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, भारत का प्रतिष्ठित फुटबॉल टूर्नामेंट ड्यूरंड कप का 132वां संस्करण 3 अगस्त 2023 से कहां शुरू हो रहा है? तो ये कहां पे शुरू हो रहा है? कोलकाता। दोस्तों ज्यादातर टूर्नामेंट जो फुटबॉल के हैं वो कोलकाता से ही रिलेटेड होते हैं। अगर आपको ऑप्शंस ना पता, आंसर ना पता हो, कोशिश कीजिएगा फुटबॉल से रिलेटेड कोलकाता, क्योंकि वहाँ पे प्रसिद्ध सॉल्ट लेक स्टेडियम है और ज़्यादातर टीमें उधर ही से हैं। ठीक है दोस्तों, भारत के सबसे प्रतिष्ठित टूर्नामेंट में से एक ड्यूरंड कप याद रखना है दोस्तों। ड्यूरंड कप किससे संबंधित है? ड्यूरंड कप फुटबॉल से संबंधित है। कई बार पूछ लिया जाता है कि किससे संबंधित है, तो फुटबॉल से संबंधित है। ठीक है, कौन सा संस्करण है? 132वां संस्करण है ये। टूर्नामेंट में भारत के विभिन्न क्षेत्रों की 24 फुटबॉल टीमें भाग लेंगी, जिसमें बांग्लादेश और नेपाल की दो टीमें हैं। कौन से देश हैं जो बाहरी देश हैं जो डूरंड कप में पार्टिसिपेट करेंगे? बांग्लादेश और नेपाल। डूरंड कप के इस संस्करण के सबसे प्रेरक तथ्यों में प्रेरक तथ्यों में से जम्मू कश्मीर के श्रीनगर के से डाउनटाउन हीरोज का शामिल होना है। ठीक है, श्रीनगर से एक टीम है डाउनटाउन हीरोज, वो भी इसमें पार्टिसिपेट करेगी। पिछले साल 2022 में बेंगलुरु एफसी ने मुंबई सिटी एफसी को फाइनल में हराकर जीत हासिल की थी। नेक्स्ट है, हाल ही में कारगिल एक यात्री की जुबानी नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है। यह पुस्तक किसने लिखी है? इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बुक्स जो अभी करंटली लिखी जा रही हैं वो सारी ही इंपॉर्टेंट रहेंगी। तो कौन सी बुक है? बुक का नाम है कारगिल एक यात्री की जुबानी। किसने लिखा है इसको? ऋषि राज के द्वारा लिखा गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। भारतीय रक्षा मंत्रालय के रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब ऑफ इंडिया में प्रकाशित प्रभात प्रकाशन द्वारा प्रकाशित किताब कारगिल एक यात्री के हिंदी संस्करण का विमोचन किया। किसने किया? अजय भट्ट। अजय भट्ट कौन है? भारत के रक्षा राज्य मंत्री हैं अजय भट्ट। कहां से सांसद हैं अजय भट्ट? उत्तराखंड से। नेक्स्ट, यह किताब कारगिल के शहीद युद्ध में शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करती है। जैसा कि नाम से पता चल रहा है कारगिल, तो कारगिल का नाम आते ही फर्स्ट थिंग हमारे मन में क्या आती है कि कारगिल जो 1999 में जो कारगिल युद्ध हुआ था उससे संबंधित है। ठीक है दोस्तों, इस पुस्तक कारगिल एक यात्री की जुबानी उन सैनिकों की बहादुरी पर आधारित है जिन्होंने 26 जुलाई 1999 को आधिकारिक तौर पर समाप्त हुए कारगिल युद्ध में दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब दिया था। ऋषिराज ने 21 किताबें लिखी हैं, जिनमें से 4 को राहुल पुरस्कार मिला है। इस कार्यक्रम में सूबेदार मेजर और तत्कालीन राइफलमैन संजय कुमार ने भी भाग लिया। इन्हें कारगिल युद्ध में परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था। किसे सम्मानित किया गया था? राइफलमैन संजय कुमार को परमवीर चक्र प्रदान किया गया था। नेक्स्ट है, किस राज्य की किस राज्य की सरकार ने जल पर्यटन और ऐतिहासिक खेल नीति 2023 को मंजूरी प्रदान की है? किस राज्य ने किया है भाई बताओ? जो उत्तर प्रदेश है दोस्तों, आजकल हॉट टॉपिक है उत्तर प्रदेश ही, ये भी हम देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश ने नई जल पर्यटन जल पर्यटन और साहसिक खेल नीति की घोषणा की है। योगी आदित्यनाथ सरकार ने लोक भवन में हुई कैबिनेट बैठक में उत्तर प्रदेश जल पर्यटन और साहसिक खेल नीति की 2023 की मंजूरी दी। यह नीति अगले 10 वर्ष के लिए वैध होगी। कितने वर्ष के लिए? 10 वर्ष के लिए वैध होगी। और सभी अंतर्देशीय भूमि आधारित, वायु आधारित और जलमार्ग वाले बांधों, जलाशय, झीलों, नदियों, तालाबों और विभिन्न उत्तर प्रदेश में राज्य के अधिकार क्षेत्र के विभिन्न जल निकायों, भूमि पार्सल आदि पर सभी साहसिक गतिविधियां लागू होंगी। इस नीति के तहत कार्रवाई के लिए नोडल एजेंसी संभागीय स्तर पर साहसिक खेल इकाइयां बनाएंगी। ठीक है, उत्तर प्रदेश कौन सा खेल, नई खेल नीति और जल पर्यटन नीति बनाई है उत्तर प्रदेश ने। अगस्त 2023 में पूर्वी नौसेना कमांड के चीफ ऑफ स्टाफ का कार्यभार किन्होंने संभाला? किन्होंने संभाला? समीर सक्सेना। समीर सक्सेना ने पूर्वी नौसेना कमांड के चीफ का पद संभाला है दोस्तों। वाइस एडमिरल समीर सक्सेना ने विशाखापट्टनम में वाइस एडमिरल संजय वात्स्यायन से पूर्वी नौसेना की कमान चीफ ऑफ कमांड स्टाफ का पद संभाला। उन्होंने आईएनएस आईएनएस कुठार, गोदावरी, दिल्ली सहित कई भारतीय नौसेना जहाजों में ने, नेविगेटिंग ऑफिसर के रूप में कार्य किया है। उन्होंने उन्हें भारत के माननीय राष्ट्रपति द्वारा 2017 में नौसेना पदक और 2023 में अति अति विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य की जदेरी नाम नामकट्टी, कन्याकुमारी मैटिकेला और चेदीबुट्टा साड़ी को जीआई टैग प्राप्त हुआ है? दोस्तों इंपॉर्टेंट है, काफी बार आजकल क्वेश्चन आते हैं कि जीआई टैग वाले की किसको नया जीआई जीआई टैग प्राप्त हुआ है, तो थोड़ा याद रखिएगा। किसके हैं ये सब? ये सब तमिलनाडु से हैं। क्या क्या? जदेरी नामकट्टी, कन्या कन्याकुमारी मैटिकेला और चेदुबुट्टा साड़ी, इन्हें जीआई टैग प्राप्त हुआ है। तमिलनाडु अठावन उत्पादों के साथ जीआई चार्ट में पहले स्थान पर है। किसके सबसे ज्यादा उत्पाद हैं? अठावन उत्पादों के साथ तमिलनाडु। उसके बाद 50 से अधिक उत्पादों के साथ उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर है। 48 उत्पादों के साथ कर्नाटका तीसरे स्थान पर है। तो सब अब आपसे पूछा जा सकता है कि जीआई टैग सबसे अधिक किस राज्य के किस राज्य की वस्तुओं को प्राप्त हुआ है, तो आपका आंसर क्या होगा? तमिलनाडु। कितने? 58। कन्याकुमारी जदेरी नामकट्टी है क्या है? यह उच्च सिलिकेट खनिजों से बनी एक प्रकार की मिट्टी है। ठीक है दोस्तों, जदेरी नामकट्टी क्या है? एक उच्च सिलिकेट खनिजों से बनी एक प्रकार की मिट्टी है, जिसका उपयोग भगवान विष्णु की पूजा के दौरान मूर्तियों, पुरुषों और मंदिरों के हाथियों के माथे पर पहने जाने वाले यू आकार के तिलक तिलक नमम को लगाने के लिए किया जाता है। कई बार दोस्तों आजकल शॉर्ट फॉर्म भी देख रहे हैं कि नमम क्या है। नमम एक यू आकार का तिलक है जो पुरुषों और मंदिरों में पहना जाता है। कन्याकुमारी मैटिकेला क्या है दोस्तों? मुख्य रूप से कन्याकुमारी जिले के अगास्थियसम, थोवलोई और तिरुवतार तालुकों में उगाया जाता है। लगभग चौदह सौ उनहत्तर एम एम की उच्च वार्षिक वर्षा होती है।
चेदी बुट्टा साड़ी यह एक हथकरघा साड़ी है जो केला, रेशम और सूती मिश्रण के कपड़ों से बनी होती है, जिसमें चेदी बुट्टा डिजाइन शामिल है। तो ये थोड़े थोड़े याद रखना दोस्तों, ये साड़ी है, ये एक मिट प्रकार की मिट्टी है, मैं भी पूछ लिया जाए। वैसे ये तो याद रखना ही है कि जीआई टैग किन किन को प्राप्त हुआ है अभी हाल ही में। August 2023 में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अमृत वृक्ष वेब पोर्टल और मोबाइल एप्लीकेशन शुरू हुआ है, किया है सॉरी। तो जो असम के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने अमृत वृक्ष आंदोलन और वेब पोर्टल शुरू किया है। कौन है असम के मुख्यमंत्री? असम के मुख्यमंत्री हैं हेमंत विश्व शर्मा। कौन सी पार्टी से हैं? बीजेपी से हैं। असम के मुख्यमंत्री ने अमृत वृक्ष आंदोलन वेब पोर्टल और मोबाइल एप्लीकेशन शुरू किया है। इस पहल का लक्ष्य लग 17 सितंबर से पहले 1 करोड़ पौधे लगाना है। इस पहल का उद्देश्य राज्य की हरित अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना है। 17 सितंबर को लगभग 40 लाख महिलाएं स्वयं स्वयं सहायता समूहों के सदस्यों द्वारा राज्य भर में वृक्ष लगाने में महत्वपूर्ण योगदान देंगे। उन्होंने प्रत्येक दो व्यावसायिक योग्य पौधों को लगाने की भूमिका निभाई है, जिसमें से 80 लाख पौधे कुल लगेंगे। 40 लाख हैं, दो पौधे एक इंसान लगाएगा तो 80 लाख ही होंगे ना यार। शेष 20 लाख पौधे, इससे अधिक पौधे राज्य के विभिन्न जीवन के लोग लगाएंगे, जिसमें आंगनवाड़ी कर्मचारी, चाय बागान के कामगारों, सरकारी अधिकारियों, पुलिस और वन वनवासी बटालियन और राज्य के आम जनता के सदस्य भी शामिल होंगे। 2025 तक असम का लक्ष्य 5 करोड़ पौधे लगाना है, जो वातावरणीय संरक्षण और सतत विकास के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को और मजबूत करेगा। क्या रहा इंपॉर्टेंट कि हाल ही में किस मुख्यमंत्री ने अमृत वृक्ष आंदोलन और वेब पोर्टल शुरू किया? आपका उत्तर रहा हेमंत विश्व शर्मा। नवीनतम फॉर्च्यून ग्लोबल 500 की सूची में रिलायंस इंडस्ट्रीज, चेयरमैन कौन है रिलायंस इंडस्ट्रीज के? मुकेश अंबानी। ठीक है भाई, किस कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? स्थान है दोस्तों अठासीवा। फॉर्च्यून ग्लोबल क्या है दोस्तों? ये सूची जारी करती है कि कौन सा ब्रांड पूरे विश्व में ट्रस्ट लेवल के आधार पे, उनकी क्वालिटी के आधार पे कौन से स्थान पर है। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज कौन से स्थान पर है? अठासीवा। इस लिस्ट में रिलायंस इंडस्ट्रीज 16 स्थानों के उछाल के साथ अठासीवें स्थान पर आ गई है। फॉर्च्यून ग्लोबल 500 रैंकिंग में इस साल 8 भारतीय कंपनियों ने अपनी जगह बनाई है दोस्तों। इसके तहत सरकारी oil marketing company IOC, Indian Oil Corporation भी इस लिस्ट में टॉप 100 में प्रवेश कर चुकी है। कौन सा स्थान है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का? चौरानवेवां स्थान पे इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन है। रिलायंस इंडस्ट्रीज लगातार 20 सालों से इस सूची में अपना स्थान बनाए हुए है। नेक्स्ट है भारत की पहली स्वदेशी विकसित स्वदेशी रूप से विकसित अगली generation magnetic resonance imaging MRI किसने लॉन्च की? फुल फॉर्म देखो पहले तो आप, एमआरआई की क्या है full form? Magnetic resonance imaging MRI किसने लॉन्च की है? डॉक्टर जितेंद्र सिंह। डॉक्टर जितेंद्र सिंह कौन है दोस्तों? डॉक्टर जितेंद्र सिंह साइंस मिनिस्टर हैं।
ठीक है दोस्तों, साइंस मिनिस्टर हैं भारत के डॉक्टर जितेंद्र सिंह। केंद्रीय राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार विज्ञान और साथ में वो पीएमओ मिनिस्टर, कार्मिक, लोक शिकायत, पेंशन, परमाणु ऊर्जा, इन सभी के मिनिस्टर्स हैं। उन्होंने भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित किफायती हल्का ultra fast high speed next generation magnetic resonance imaging scanner launch किया। स्वदेशी एमआरआई स्कैनर उपलब्ध कराया गया है। आम आदमी के लिए एमआरआई स्कैनिंग की लागत इससे काफ़ी कम हो जाएगी। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में एमआरआई स्कैनिंग की खरीद में पूंजी निवेश काफ़ी हद तक कम हो जाएगा, जिससे बहुत सी विदेशी मुद्रा में बचत होगी और सस्ती एमआरआई सुविधा भारतीयों के लिए उपलब्ध होगी। नेक्स्ट है, उप राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 3 अगस्त 2023 को भारत के लोक एवं जनजातीय अभिव्यक्तियों के राष्ट्रीय उत्सव, कौन सा है ये? उत्कर्ष बोलते हैं दोस्तों, याद रखना। किसको? भारत के लोक एवं जनजातीय व्यक्तियों के राष्ट्रीय उत्सव उत्कर्ष का उद्घाटन कहाँ पे किया? भोपाल, एमपी, राजधानी। चौहान, शिवराज सिंह, शिवराज चौहान कौन है? मुख्यमंत्री। ठीक है भाई। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 3 अगस्त 2023 को भोपाल में भारत के लोक जनजातीय व्यक्ति के राष्ट्रीय उत्सव उत्कर्ष का उद्घाटन किया। यह आयोजन 3 से 5 अगस्त तक संस्कृति मंत्रालय के संगीत नाटक अकादमी और साहित्य अकादमी के साथ मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग द्वारा आयोजित किया जा रहा है। इसके उद्घाटन में वहां के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी भी उपस्थित रहे। नेक्स्ट है, आदि पेरुक्कु उत्सव 3 अगस्त को मनाया जाता है। कौन से राज्य में मनाया जाता है भाई? आदि पेरुक्कु तमिलनाडु में मनाया जाता है। आदि पेरुक्कु तमिल समुदाय के लिए एक शुभ त्योहार होता है। यह मुख्य रूप से तमिलनाडु में मनाया जाता है। यह त्योहार आदि माह के 18वें दिन मनाया जाता है। आदि पेरुक्कु को पेथिनेट्टम पेरुक्कु के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा नाम क्या है? पेथिनेट्टम पेरुक्कु। यह मानसून के प्रति आभार जताने के लिए मनाया जाता है। पानी के जीवनदायी गुणों के सम्मान में भी इसे आयोजित किया जाता है। तो अब हम फटाफट वन लाइनर वे में देख लेते हैं। पहले हम डिटेल में पढ़ रहे थे इन क्वेश्चंस को कि आज हमने कौन कौन से क्वेश्चंस पढ़े हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने जमशेदपुर में देश के पहले हाइड्रोजन ईंधन से संबंधित उद्योग को मंजूरी दी? झारखंड सरकार ने, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। ठीक है भाई, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत 25 से 28 तक पांचवें विश्व कॉफी सम्मेलन की मेजबानी करेगा? कहां पे पहली बार मेजबानी करेगा दोस्तों विश्व कॉफी सम्मेलन की? बेंगलुरु में। भारत का प्रतिष्ठित फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप का एक सौ तेईस, एक सौ बत्तीसवां संस्करण है, कहां पे आयोजित होगा? कोलकाता में। हाल ही में कारगिल एक यात्री की जुबानी किसकी पुस्तक है? ऋषि राज के द्वारा लिखी गई पुस्तक है दोस्तों। किस राज्य की सरकार ने जल पर्यटन साहसिक खेल नीति 2023 को मंजूरी प्रदान की है? किसने? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने। अगस्त 2023 में पूरी नौसेना कमांड के चीफ ऑफ स्टाफ का पदभार किसने संभाला? समीर सक्सेना ने।
हाल ही में किस राज्य की जेद्री नामकट्टी के कन्याकुमारी मेटिकेला और चेदी बुट्टी साड़ी को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तमिलनाडु। और तमिलनाडु की सबसे ज्यादा वस्तुओं को अब तक जीआई टैग प्रदान मिल कर किया जा चुका है। कौन सी कितनी? अठावन। सेकंड स्थान पर कौन है? उत्तर प्रदेश पचास के साथ। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है, अगस्त 2023 में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अमृत वृक्ष आंदोलन वेब पोर्टल मोबाइल एप्लीकेशन शुरू किया? असम के मुख्यमंत्री ने। असम के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत विश्व शर्मा। नेक्स्ट है, नवीनतम ग्लोबल फॉर्चून ग्लोबल 500 की सूची में रिलायंस इंडस्ट्री को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? अठासीवां स्थान। लगातार 20 सालों से रिलायंस इंडस्ट्रीज इसकी सूची में बनी हुई है, शीर्ष 500 की सूची में। नेक्स्ट है, भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित अगली जनरेशन मैग्नेट रिजोनेंस इमेजिंग किसने के द्वारा लॉन्च की गई? डॉक्टर जितेंद्र सिंह। डॉक्टर जितेंद्र सिंह कौन है? साइंस मिनिस्टर है भारत के, साथ में पीएम में और परमाणु विभाग भी इन्हीं के पास है। नेक्स्ट है, द्रौपदी, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने तीन अगस्त दो हजार तेईस को भारत के लोक जनजातीय व्यक्ति के राष्ट्रीय उत्सव उत्कर्ष, कौन सा उत्सव था? राष्ट्रीय उत्सव को क्या नाम दिया गया है? उत्कर्ष का उद्घाटन कहाँ पे किया? उद्घाटन किया भोपाल में। प्रेजेंट कौन रहे? भोपाल के मुख्यमंत्री, सॉरी मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की प्रेजेंस में। आदि पेरुक्कू उत्सव तीन अगस्त को मनाया जाता है। किस राज्य में मनाया जाता है आदि पेरुक्कू? तमिलनाडु राज्य में। तो ये थे दोस्तों आज के Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इस चीज की, इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल police wallah classes पर अवेलेबल करवा दी जाएगी। तो हमारे साथ जुड़े रहें। Thank you for watching, thank you very much.